भाई चावल खाने हर किसी को बेहद पसंद होते हैं। सर्दी का मौसम हो चाहे हो गर्मी का मौसम, Rice खाना हर किसी को बेहद पसंद होता है। बच्चे हों बड़े हों, भाई सबको चाहिए गर्मा गर्म मज़ेदार मसाले वाले Rice. अब सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है तो ऐसे में मटर का पुलाव मिल जाए ना गर्मा गर्म तो मज़ा आ जाता है, वो भी एकदम मसालेदार। तो ये हमारी जो आज की रेसिपी है टू टाइप की है, लंच और tiffin Recipe. तो चलिए देखते हैं PRAMILA KI RECIPE में। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त PRAMILA, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PRAMILA KI RECIPE में। तो सर्दियों का टाइम जैसे कि चल रहा है तो सबसे पहले हम बनाएंगे मसालेदार आलू मटर का पुलाव, जिसको बच्चे और बड़े दोनों बेहद पसंद करते हैं। और tiffin के लिए इसे बनाना इसलिए ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इसमें समय लगता है कम, और जब हम पराठे पूड़ी खा के बोर हो जाते हैं तो चाहिए फिर गर्मा-गर्म आलू मटर का मसाला पुलाव। तो यहाँ हम बनाएंगे एकदम देसी अंदाज में, जैसे कि सबके घरों में बनाया जाता है सरसों के तेल में। आपको अगर सरसों का तेल पसंद नहीं है तो आप दूसरा ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। तो इसमें जीरा डाल देंगे, खड़े मसाले हम यहाँ पर हमने ले लिए, जो भी सारे खड़े मसाले होते हैं। इसके बाद प्याज को बढ़िया से गुलाबी होने में भुनेंगे और फिर क्या डाल देंगे, सूखे मसाले, जिसमें हमने डाला है जीरा पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट। इन सबको लो फ्लेम पर अच्छे से हम भुनेंगे। खुशबू भी एकदम बहुत ही बढ़िया से आ गई है, पूरे घर में महक रहा है इसका। अब डाल देंगे थोड़ा सा हींग। हींग इसलिए डालते हैं कि डाइजेशन अच्छा रहता है। अब डाल देंगे इसमें हम रफली हमारी टमाटो प्योरी, चाहे तो आप इसको काट के भी डाल सकते हैं। अब इसको थोड़ी देर से अच्छे से कुक होने दीजिए, जब तक हमारा मसाला एकदम तेल ना छोड़ दे। अब ये है हमारे आलू और मटर। आलू को थोड़ा सा हमने बड़ा ही साइज़ में काटा है कि वो दिखाई देने चाहिए और खाने में थोड़े से मज़ेदार लगने चाहिए। जब हमारा मसाला अच्छे से पक जाए तो इसमें हम क्या कर देंगे, आलू और मटर को ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पर इसको हम कुक करेंगे थोड़ा सा सॉफ्ट होने के लिए। चावल डालने से पहले हमेशा मटर और आलू को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना चाहिए, जिससे उसमें मसाले भी अच्छे से कोट हो जाए। साथ में डाल देंगे हरा धनिया और इसमें आप चावल का मसाला डालना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके पास में चावल का मसाला नहीं है तो इसमें आप क्या ऐड करेंगे, पाव भाजी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। ये क्या है, सीक्रेट है। अगर आपके पास में वो नहीं है तो सिंपल किचन किंग मसाला ऐड कर दीजिए।
दोनों में से कोई भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला भी, क्योंकि कैसे rice है हमारे ये? मसाला rice है। अगर बच्चे मसाला कम खाते हैं तो आप उसको कम भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जितने ज़्यादा हमने मसाले इसमें ऐड किए हैं आपको भी उतना ही करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। बस इसमें अब डाल दीजिए आप पानी। इसको अच्छे से पहले हाई फ्लेम पर बॉयल आने दीजिए। जब ये अच्छे से एकदम क्या आ जाएंगे, बॉयल आ जाएगा, के बाद ही इसमें को हम कवर करेंगे और डाल देंगे थोड़ी सी स्लाइस में क्या हरी मिर्च और नींबू का रस डालना बिल्कुल ना भूलें। ये देखिए बॉयल आ चुका है। अब इसको कवर कर दें और तब तक कवर करेंगे जब तक ये पक नहीं डाले। तो ये आ गया हमारा इसमें सांभर मसाला, यानी कि ना पाव भाजी मसाला और ना ही rice मसाला। तो इसमें क्या डाला हमने, सांभर मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया। इन तीनों में से आपके पास जो भी हो ना, कोई भी मसाला ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद हमें कमेंट करके बताइएगा आपको हमारा मसालेदार मटर पुलाव कैसा लगा है। तो ये देखिए हमारा ये rice बनकर एकदम तैयार है। फटाफट से आप खाइए और लंच में पैक कीजिए। दूसरी जो हमारी rice की recipe है, इसको गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है, यानी कि तुअर दाल का पुलाव। और वैसे तो जब मन करे, सर्दी हो या गर्मी, कभी भी इस पुलाव को आप बना सकते हैं। सिंपल है, बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। ये जो पुलाव है, इसमें हमने सिर्फ खड़े मसालों का यूज़ किया है। इसमें हमने ड्राई वाले जो मसाले होते हैं उनका यूज़ नहीं किया है, जिसको आप रायता, चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सिंपल बासमती rice लिया है एक कप। इसको हम थोड़ी देर के लिए सोक करके रख देंगे। और साथ में लिए यहाँ पर हमने तुअर दाल, ये लिए हमने हाफ कप, यानी कि एक कप चावल और आधा कप आपका दाल लिया हमने। पंद्रह से बीस मिनट को इसके लिए हम सोक करके रख देंगे इसे। और इसको अच्छे से आप वॉश कर लीजिएगा तीन से चार बार। ये हमारे इसमें सभी खड़े मसाले हैं, जैसे छोटी इलायची, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी, जावित्री, काली मिर्च, तेज़पत्ता, लौंग और साथ में जीरा। इन सब का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है। किसी भी जब का खाने को बनाते हैं उसका टेस्ट दुगना हो जाता है। साथ में लिए यहाँ पर हमने बड़ी प्याज, यानी कि दो प्याज ले लिए हैं। और ये बनाएंगे हम सिंपल ऑयल में, जो भी आपको पसंद है उस तेल में आप बनाएं इसको। आप इसको देसी घी में भी बना सकते हैं और यहाँ तक कि आप इसको बटर में भी बना सकते हैं।
और लो फ्लेम पर इन मसालों को हम थोड़ी देर के लिए रोस्ट कर लेंगे इसमें, जब तक कि बढ़िया सा फ्लेवर ना आ जाए आपके तेल के अंदर। और प्याज को ऐड कर दें, क्योंकि tiffin में जब हम लेकर जाते हैं ना, थोड़ा चेंज होना चाहिए, बच्चे हों या बड़े, तभी वो खाने में स्वादिष्ट भी लगते हैं और बच्चे उस tiffin को पूरा फिनिश कर लेते हैं। और जब कभी हमें हल्का फुल्का खाने का मन करे, चेंज करने का मन करे, तो आप ये दिन के टाइम ज़रूर इस चावल को बनाइएगा, यानी कि तुअर दाल के पुलाव को। तो यहाँ पर आप बटर या देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। और साथ में क्या जाएगा इसमें करी लीव्स, क्योंकि जब तुअर दाल हो और करी लीव ना हो ऐसा तो टेस्ट आएगा नहीं, तो यानी कि आपको करी लीव का इस्तेमाल इसमें ज़रूर करें अगर आप इसमें खाते हैं तो। थोड़ा हींग भी ऐड करें और अब इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर हम दाल और हमारे चावल, क्योंकि दाल और चावल तो हम अक्सर खाते ही रहते हैं अलग अलग उसमें, लेकिन आप इसको इस तरह से बनाइएगा, एकदम न्यू और मज़ेदार रेसिपी है ये। अब इसमें हम ऐड करेंगे तीन कप पानी, यानी कि हमारा एक कप चावल था और आधा कप दाल थी, तो इसके हम क्या करेंगे, दोगुना पानी लेंगे और हाई फ्लेम पर इसको अभी हम बॉयल आने देंगे। अब ये बॉयल आ चुका है इसमें। तो अगर आपको मेरे ये rice दोनों पसंद आ रहे हैं तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा और लंच टाइम में tiffin Recipe में आप इसको ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके बताना ना भूलिएगा दोनों में से आपको कौन सा ज़्यादा लाजवाब लगा है और इजी कौन सा लगा है। तो ये हमारे rice बनकर तैयार हो गए हैं 10 से 15 मिनट में। तो फिर से मिलेंगे आपको हम एक न्यू रेसिपी में। अब दीजिए हमें इजाज़त, तब तक के लिए बाय बाय।